उन्होंने 41 साल की उम्र में अभिने करना शुरू कर दिया था। लेकिन अभिनेता बोमन इरानी ने फिल्म निर्माता बनने की ठानी। इस साल उनका प्रदर्शन व्यस्त है, लेकिन वो कैमरे के पीछे काम करने के लिए उच्छुक है। मैं लंबे समय से निर्देशन के बारे में सोच रहा था। मैंने इसे खुद लिखा था। इरानी ने कहा कि मैं 2022 के मध्य तक इसे लॉंच करने की उम्मीद कर रहा हूँ। लेकिन वो पहले अपना एक्टिंग करियर खत्म करना चाहते हैं। मैंने इस साल के लिए बहुत कुछ योजना बनाई है। मैं भी जयेश भाई जोरदार का इंतजार कर रहा हूँ। फिर मेरे पास डिटेक्टिव शेरगिल, रनवे 34 और उची है। उसके बाद मैं राजु हिरानी की फिल्म शुरू करूंगा। मैं उनकी फिल्मों से बच नहीं सकता क्योंकि वे मेरी जिंदगी का हिस्सा है। मैं उन्हें करूंगा, वे कहते हैं। महामारी ने भले ही कई अभिनेताओं को प्रभावित किया हो, लेकिन उनको नहीं। मैं बहुत भागेशाली हूँ क्योंकि मुझे व्यस्त रहने में मज़ा आता है। और मैं पूर्व महामारी के दिनों की तुलना में व्यस्त व्यस्त रहा हूँ। मैं वास्तव में भागेशाली रहा हूँ कि मुझे व्यस्त और नियोजित रखा गया। मैं खुश हूँ क्योंकि मुझे घर पर बैठने से नफरत है, वे कहते हैं.